दोस्तों मार्केट में पंद्रह हज़ार के अंदर में तो बहुत ही सारे smartphone भरे पड़े हैं, लेकिन कन्फ्यूज़न भी काफ़ी ज़्यादा है। इसी में दोस्तों पंद्रह हज़ार के अंदर में best camera phone आपके लिए लेकर के आया हूँ। तीन ऐसे फ़ोन आपके लिए लेकर के आया हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊँगा तीन फ़ोन के बारे में, जो कि आपको पंद्रह हज़ार के अंदर में मिल जाएंगे और एक ज़बरदस्त camera phone होने वाला है। इसमें आप लोग अच्छी खासी फ़ोटो और वीडियो क्लिक कर सकते हो। जी हाँ गाइस, तो चलिए फटाफट बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कर ले और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू कर लेते हैं और आपको बताते हैं तीनों smartphone के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं नंबर थ्री smartphone के बारे में। जो मैंने तीसरे नंबर पे smartphone रखा है ये है मोटो की तरफ से Moto G sixty two five G और इस फ़ोन का प्राइस जाकर के मैंने जब चेक किया तो six G B RAM one twenty eight G B storage वाला का वेरिएंट मिल रहा था फोर्टीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन, यानी कि पंद्रह हज़ार में आपको ये फ़ोन मिल रहा था six G B RAM one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट के साथ। चलिए बात करते हैं सबसे पहले इसके फ़ोन के कैमरा सेटअप के बारे में। तो इस फ़ोन के बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, इसमें कि 50 मेगापिक्सल का 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया हुआ है। और इसके मेन कैमरे से आप maximum full H D thirty F P S तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, जिससे कि आप maximum full H D thirty F P S तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और कैमरा फीचर की बात कर ले तो सारे फीचर दिए गए हैं, night mode, slow motion, selfie mode, मतलब कि सारे ऑप्शन, ब्यूटी मोड, सारे ऑप्शन भर के दिए गए हैं, वहाँ पर भी कोई कमी नहीं मिलेगा। और बात करते हैं फ़ोन के कुछ अदर फीचर के बारे में तो फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और उसको चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में दिया हुआ है बीस वाट का फास्ट चार्जर, जो कि फ़ोन को आराम से डेढ़ से दो घंटे में फुल चार्ज कर देगा। और नॉर्मल यूजेज में आपको वन डे का बैकअप मिल जाएगा, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। बात कर ले तो इस फ़ोन में दिया हुआ है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एक full H D plus I P L L C D वाला डिस्प्ले, और इस डिस्प्ले में आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट भी दिया हुआ है, जो कि आपका गेमिंग वगैरह में आपका हेल्प करेगा। बाकी फ़ोन में आपको आई पी फिफ्टी टू की रेटिंग दी हुई है, जो कि धूल और पानी वगैरह से आपका फ़ोन को प्रोटेक्ट करेगा। और बात कर देते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस, फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, तो इस फ़ोन में भी काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि है स्नैपड्रैगन की तरफ से स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन फाइव, और ये एक फाइव जी चिपसेट है, फोर लाख सुपर इसका टू स्कोर आता है, सिक्स एन एम फैब्रिकेशन प्रोसेस के ऊपर बना हुआ है। यानी कि कुल मिलाकर आपको शॉर्टकट में बताएं तो आप इसमें बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह भी हायर सेटिंग तक प्ले कर पाओगे, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। और day to day life uses, multitasking heavy uses में तो कोई दिक्कत नहीं लेकर के नहीं आएगा। लेकिन अगर आप लंबे टाइम तक हायर सेटिंग पर गेम प्ले कीजिएगा तो आप लोग को थोड़ा बहुत लैग इशू मिल सकता है, यानी कि आप लोग मीडियम सेटिंग पे बहुत ही मतलब कि अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हो, वहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए अब बात करते हैं नंबर टू smartphone के बारे में। और गाइस जो मैंने दूसरे नंबर पे smartphone रखा है ये वीवो की तरफ से Vivo T one five G, और इस फ़ोन का प्राइस जाकर के मैंने जब चेक किया तो four G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट मिल रहा था फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ में, यानी कि सोलह हज़ार के आसपास इस फ़ोन का प्राइस था। लेकिन इसको आप लोग को जब बैंक वगैरह का ऑफर लगाइएगा तो आप लोग को ये फ़ोन और भी सस्ता में मिल जाएगा, या फिर जब भी मतलब कि डिस्काउंट चलता है तो उस टाइम पे आपको ये फ़ोन पंद्रह हज़ार के नीचे ही मिल जाएगा। तो इस फ़ोन को भी आप बाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के specifications के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कैमरा सेटअप के बारे में। तो इस फोन का बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया हुआ है और उससे आप maximum full H D thirty F तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो 16 मेगापिक्सल का, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है और उससे भी आप maximum full H D thirty F तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी कैमरा में सारे फीचर दिए गए हैं। और इस smartphone को मैंने दूसरे नंबर पर इसलिए रखा क्योंकि वीवो का जो फ़ोन होता है उसमें जो कैमरा बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का होता है, इसीलिए मैंने तीसरे नंबर पर मोटो का फ़ोन रखा और दूसरे नंबर पर वीवो का फ़ोन रखा। और ये एक न्यूली लॉन्च smartphone भी है। बात करते हैं फ़ोन के कुछ अदर फीचर के बारे में, तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है। बाकी three point five M M audio jack भी दिया हुआ है। फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और उसको चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में दिया हुआ है एटीन वाट का, अठारह वाट का चार्जर, जो कि फ़ोन को आराम से दो घंटे में फुल चार्ज कर देगा। और नॉर्मल यूज पर आपको वन डे का बैकअप मिल जाएगा, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। डिस्प्ले की बात कर ले तो six point five eight inches की एक full H D plus I P L L C D वाला पैनल दिया हुआ है और उस पैनल में आपको दिया हुआ है वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्स का हायर रिफ्रेश रेट, जो कि आपका गेमिंग वगैरह में हेल्प करेगा। और डिस्प्ले की क्वालिटी की बात कर ले तो डिस्प्ले की क्वालिटी प्राइस के अनुसार से बहुत ही बढ़िया दी गई है। एल सी डी डिस्प्ले दिया हुआ है, लेकिन इसमें हायर रिफ्रेश रेट भी दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं है। और प्रोसेसर की बात कर ले तो इस फोन में भी सेम वही प्रोसेसर दिया हुआ है जो कि मैंने आपको पहले बताया था। स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया हुआ है जो कि है स्नैपड्रैगन की तरफ से स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन फाइव और ये एक फाइव जी चिपसेट है, बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। Four six N M fabrication process के ऊपर बना हुआ है और फोर लाख से ऊपर इसका अंतु स्कोर आता है। तो यानी कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप जो हायर सेटिंग पर बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह प्ले करते हो तो वहाँ पर आप थोड़े बहुत टाइम तक प्ले कर पाइएगा, लेकिन लंबे टाइम तक नहीं कर पाइएगा। लेकिन मीडियम सेटिंग पर आप लोग बहुत ही अच्छा खासा प्ले कर पाओगे, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी day to day life uses multitasking में कोई दिक्कत लेकर के नहीं आएगा आपके लिए smartphone. अब बात करते हैं फाइनली पहले नंबर वाले smartphone के बारे में। गाइस जो मैंने पहले नंबर पे smartphone रखा है ये है सैमसंग की तरफ से एक नॉन चाइनीज smartphone. जी हाँ friends, non Chinese smartphone Samsung की तरफ से Samsung Galaxy F twenty three five G. और इस फोन का प्राइस जाकर के मैंने जब चेक किया तो four G B RAM one twenty eight G B storage वाले का वेरिएंट मिल रहा था आपको fifteen thousand nine hundred nineteen rupees में, यानी कि सोलह हज़ार में आपको इस फ़ोन का मिल रहा था four G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट। बाकी प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है, तो आप जाकर के चेक कर सकते हो। चलिए बात करते हैं इस फोन के specifications के बारे में। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इस फोन के डिस्प्ले की क्वालिटी। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की एक टी एफ टी डिस्प्ले दी हुई है और इस डिस्प्ले में आपको मिल जाता है वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्स का हायर रिफ्रेश रेट, जो कि आपका गेमिंग वगैरह में हेल्प करेगा। और गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी दिया हुआ है, तो आप लोग समझ सकते हैं डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया दी हुई है। यहाँ पर एल सी डी डिस्प्ले नहीं, टी एफ टी डिस्प्ले दिया हुआ है, तो ये बढ़िया बात है। बाकी प्राइस के अनुसार से डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। और सैमसंग का smartphone भी है और इनका कैमरा भी काफ़ी बढ़िया होता है। चलिए अब बात करते हैं कैमरा सेटअप के बारे में। तो इस फोन के बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि फिफ्टी मेगापिक्सल का, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया हुआ है। और इसके मेन कैमरे से आप maximum four K thirty F तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, पीछे तो मैंने आपको जो smartphone बताया उसमें फोर के का वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं था, लेकिन इसमें आप maximum four K thirty F तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है और उससे भी आप maximum full H D thirty F तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और बात करते हैं फ़ोन के कुछ अदर फीचर के बारे में, तो फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और उसको चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में 25 वाट का एक फास्ट चार्जर दिया हुआ है, जो कि फ़ोन को आराम से डेढ़ घंटे में फुल चार्ज कर देगा और नॉर्मल यूज़ पे आपको वन डे का बैकअप मिल जाएगा, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब बात करते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस के बारे में, प्रोसेसर के बारे में, तो इस फ़ोन में स्नैपड्रैगन का काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि स्नैपड्रैगन की तरफ से स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी और ये इस प्राइस रेंज के अनुसार से सबसे पावरफुल प्रोसेसर है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें आप बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह भी हायर सेटिंग तक प्ले कर पाएंगे लंबे टाइम तक, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी day to day life usage, multitasking, heavy usage में बिल्कुल ही मक्खन वाला एक्सपीरियंस रहेगा। और इस प्रोसेसर की खास बात यह है कि इसमें आप maximum four K video recording भी कर सकते हो। तो चलिए मिलेंगे किसी अगले नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।